तो हेलो दोस्तों, ये पेड blogging Course का Part 10 है जिसमें हम keyword research के बारे में जानेंगे। और वो जो keyword research होगा ना, अपने niche के बेस पे होगा। कैसे अपने niche के लिए keyword research फाइंड करें। देखो, प्रॉब्लम नए ब्लॉगर्स या बहुत लोगों के साथ ये होता है कि उनको keyword research तो आता ही है, लेकिन जब एक पार्टिकुलर niche की बात आती है तो वो भूल जाते हैं या उनका दिमाग नहीं काम करता कि यार ये मेथड्स तो आपने या किसी ने सही बता दिया, लेकिन मैं अपने niche पे कैसे यूज करूं, वो चीज़ आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे। मैं हमेशा से बोलते आ रहा हूं या बोलता हूं कि एक सिंगल कीवर्ड आपकी लाइफ बदल सकता है। तो चलिए वही keyword research कैसे करते हैं वो आज जानते हैं। तो आज के वीडियो में ये रहेगा कि अपने niche के बेस पे कैसे कीवर्ड फाइंड करते हैं और कैसे कुछ untapped कीवर्ड फाइंड करना है, और सारे मेरे पर्सनल मेथड है जो कि हमेशा की तरह मैं ये पेड blogging Course में शेयर करने वाला हूं आप लोगों के साथ। इतना ज़्यादा वैल्यूएबल कंटेंट मैं प्रोवाइड कर रहा हूं, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको पता ही है कि क्या करना होता है। हाँ जी, आपको इस वीडियो पे लाइक करना है, अगर चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखो, वीडियो में जो keyword research हम कंटिन्यू करेंगे उसके पहले मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया keyword research masterclass का। वो वीडियो जब तक आप नहीं देखोगे, आज का ये वीडियो है ना, आपको बिल्कुल भी नहीं समझ में आएगा। तो अगर आपने ऑलरेडी देख लिया है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को अभी ही बंद करो और keyword research masterclass वाला वीडियो जाके देखो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है। क्योंकि वो नहीं देखोगे तो ये वीडियो समझ में नहीं आएगा, क्योंकि सारा उसी का कंसेप्ट हम लोग इसी में अप्लाई करेंगे। तो अगर सामने मैं कंसेप्ट अप्लाई करूंगा तो वो आपके सर के ऊपर से चला जाएगा, तो वो वीडियो जाके आप देखो। उसके बाद देखो, ये पेड blogging Course चल रहा है ना, तो उसका पूरा एक प्लेलिस्ट है, पार्ट वाइज में हम लोग काम कर रहे हैं। तो आज का जो 10वां पार्ट है ना, वो 7, 8, 9 इन सारे पार्ट से रिलेटेड है। अगर वो सारे पार्ट आपने अभी तक नहीं देखा है तो अगेन ये आज का वीडियो आपको समझ नहीं आएगा, आप रिलेट नहीं कर पाओगे। तो अगर चाहते हो कि आप अच्छे से सारी चीज़ों को करो तो मैं हमेशा से सजेस्ट करता हूँ one by one, line by line चलेंगे और लाइन बाय लाइन ये कोर्स आप फॉलो कर सकते हो। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो देखो, जो keyword research masterclass वाला वीडियो है उसमें मैंने डिफरेंट डिफरेंट मेथड बताया था, एकदम पेड लेवल का मेथड बताया था कि कैसे आप इन सारे मेथड का यूज करके keyword research कर सकते हो। तो वो मेथड्स थे गूगल ऑटो सजेस्ट, और ऑटो सजेस्ट में ही क्वेश्चन आंसर मेथड था, ए बी सी डी वाला था, नंबर मेथड था, स्पेशल कैरेक्टर था और प्रीपोजिशन मेथड था। तो ये सारे का यूज आज के हम इस वीडियो में करेंगे। इसीलिए मैं सजेस्ट कर रहा था कि वो वीडियो आप देखे रहे होगे तो बहुत ही मजा आएगा, बहुत ही ज़बरदस्त आज का वीडियो होने वाला है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग सारा जो काम कर रहे हैं वो गूगल शीट में कर रहे हैं। कंपटीटर्स ये हम लोगों ने फाइंड किया था, कीवर्ड्स ये फाइंड किया था, टॉप पेजेस, सिमिलर वेब और कल का जो वीडियो था उसमें हम लोगों ने कीवर्ड ग्रुपिंग किया था। अब बहुत लोग बोलेंगे कि भैया ये गूगल सीट का लिंक मुझे दे दो, तो मैंने ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप में, चैनल में इसको अपडेट कर दिया है। अगर आपको भी ये सारा चीज़ चाहिए, इसके ऊपर डिस्कशन करना है, तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ईजिली ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और बिल्कुल फ्री है। तो देखो जो भी कल हमने किया था वो क्या किया था कि किसी एक सर्च के बेस पे, जैसे मान लो यहाँ बार बार अपग्रेड आ रहा है तो उसके बेस पे हमने कीवर्ड ग्रुपिंग किया था। वो पिछला वीडियो आप फॉलो कर सकते हो। तो देखो उसके ऊपर हमने एक हेडिंग दिया था कि ये किस चीज़ के बेस पे ग्रुपिंग है, म्यूजिक गुरु, डीजे, कलर, इसी के बेस पे, और उसके सामने कौन-कौन से पोस्ट रैंक कर रहे हैं टॉप पेजेस से हम लोगों ने निकाला था। तो अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है कल वाला, तो जाके आप देख लो, तभी ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। और जो Keyword Research के मेथड्स थे ना, वो है Google auto suggest, question answer, यहाँ पे हम लोगों ने रेफरेंस पर्पस के लिए लिख लिया है, ठीक है। और जो भी नए कीवर्ड मिलेंगे हम यहाँ पे साइड में एक जगह लिख लेंगे नए कीवर्ड्स, ठीक है, न्यू कीवर्ड्स। तो अब देखो हमें क्या करना है, जो ग्रुपिंग किया था ना हमने, तो उसका एक ऐसा टर्म आता था वो जो बार बार रिपीट हो रहा है। तो इसमें देखो यूजर्स रिपीट हो रहा था, फाइंड हो रहा था, सर्च, ये तीनों बार बार रिपीट हो रहा था। तो सेम हम यही काम करेंगे अपने गूगल ऑटो सजेस्ट वाले मेथड में। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, गूगल में चले जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे जाके हमारा जो नीश है वो टाइप करेंगे। तो हमारा नीश क्या था, स्पॉटिफाई है। और उसके बाद जैसे ही हम स्पेस करेंगे ना, सारी ये ऑटो सजेशन देने लगेगा कि कौन-कौन से कीवर्ड्स हैं, ठीक है। तो उसके लिए देखो स्पॉटिफाई एक वेब प्लेयर है, ये जो सर्च वॉल्यूम है, ये केडी वगैरह ये सब देखने के चक्कर में आप मत पड़ना। अब देखो वेब प्लेयर मुझे याद है क्योंकि मैंने कल किया था, तो इसको एक बार क्लिक कर लेते हैं और मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ वेब प्लेयर मैंने किया है कि नहीं, एक बार ये देख लो। तो यहाँ पे आप देखोगे तो ऑडियो के नीचे डिस्काउंट, देखो ये वेब प्लेयर आ रहा है ना, लॉगिन, तीन ही कीवर्ड थे। तो इसमें और कैसे ज़्यादा कीवर्ड आप फाइंड कर सकते हो वो देखो, वेब प्लेयर आ गया ना। अब जैसे देखो यहाँ पे स्पेस करूँगा तो ये लॉगिन वाला ऑलरेडी हो गया है, एक देखो नॉट वर्किंग वाला है, तो देखो ये नॉट वर्किंग का कीवर्ड है। यहाँ पे अब आके देखो कि कौन कौन से साइट रैंक कर रहे हैं, और ये आपको डाटा एक बार चेक कर लेना है कैपेसिटी मेथड के तौर पे एक बार, ठीक है, कि कोई छोटी साइट रैंक कर रही है कि नहीं। अगर कोई छोटी साइट रैंक कर रही है ना, तो इसको हम लोग पिक करके और इस पे आर्टिकल लिखने की कोशिश करेंगे। तो उसके लिए हम दूसरे पेज तक एक बार जाके चेक कर लेते हैं स्पॉटिफाई से रिलेटेड कुछ इस पे रैंक कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे इससे रिलेटेड कोई छोटी साइट तो रैंक नहीं कर रही है, लेकिन अगर इसको चाहो तो आप लोग नोट कर सकते हो, ताकि देखो हमारा पूरा नीश है ना वो स्पॉटिफाई के ऊपर है। क्या पता हम आगे चल के इस पे काम करें, वेब प्लेयर का एक सपोर्टिंग आर्टिकल इसको बना ले, तो इसको आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो आइडिया के तौर पे, ठीक है। तो इसके लिए न्यू कीवर्ड्स में जाके हम लोग यहाँ लिख देंगे और यहाँ पे एक रिमार्क डाल देंगे, ठीक है। और रिमार्क में ये लिखेंगे नो कैपेसिटी Method, not met capacity method, मतलब ये उसके ऊपर नहीं मिल रहा है, तो इसको एक बार ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। लेकिन लिख के रख लेते हैं, क्या पता और भी हमें काम आ जाए। अब देखो इसके अंदर और यहाँ पे स्पेस डालेंगे ना तो आएगा, देखो क्रोम, क्रोम में नहीं वर्क कर रहा है, Safari, Reddit, Firefox, Mac, Chromebook, ठीक है, ब्लैक स्क्रीन, ये सारे कीवर्ड्स को नोट करके ना एक स्पेशल हम लोग आर्टिकल बना सकते हैं, नॉट वर्किंग क्या, और उसके अंदर लिखेंगे हेडिंग बना के क्रोम, फायरफॉक्स, ये सारा चीज़ कर सकते हैं, अगर आपको मन करे तो आप कर सकते हो, ठीक है। तो एक तो देखो ये हो गया। अब और देखते हैं कि इसमें और कुछ मिलता है कि नहीं, ठीक है। स्पॉटिफाई फिर लिखेंगे और देखो यहाँ पे स्पेस डाल के देखेंगे कि कुछ और रहे मिल रहा है कि नहीं। तो देखो यहाँ पे फिर एक नॉट वर्किंग आ रहा है, ठीक है। तो नॉट वर्किंग के अंदर अब देखो ये बहुत बड़ा कीवर्ड है, तो यहाँ पे मुश्किल है कि कुछ आपको मिलेगा, ठीक है। लेकिन हम इसके रिलेटेड और चीज़ें फाइंड करेंगे तो वो कैसे करते हैं, स्पॉटिफाई नॉट वर्किंग, ठीक है। अब कैसे इधर वेब प्लेयर आया था, तो अगर डब्लू लिखोगे, अब जैसे ये नॉट वर्किंग है ना, तो थोड़ा सा स्पेस देके ना यहाँ पे एक स्टार लगा लेंगे, तो इसके आगे जितने भी कीवर्ड्स हैं वो हम लोगों को मिल जाएंगे। अब देखो रैप्ड आ रहा है, रैप्ड आ रहा है, search not working, auto play not working, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो वन बाई वन करके। अब देखो मान लो यहाँ पे मैं एक बार ये देख रहा हूँ रैप्ड नॉट वर्किंग का कि ये कोई कीवर्ड है और इस पे कुछ साइट रैंक कर रही हैं कि नहीं, छोटी वाली साइट, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको ये साइट मिल गया कि ना, स्पॉटिफाई मानिए, जो ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पे कवर अप किया है इसको, देखो कंपटीटर्स में कवर अप किया है स्पॉटिफाई मानिया, ठीक है। और ये देखो रैप्ड नॉट वर्किंग वाला कीवर्ड हमारे पास है कि नहीं, एक बार ये देख लेते हैं। ऑलरेडी इसको हम लोगों ने यहाँ पे ग्रुपिंग किया हुआ है। अब देखो यहाँ रैप्ड का सिर्फ एक ही कीवर्ड था, जो कल हम लोगों ने क्या बोला था कि बाद में इसको देखेंगे, लेकिन हमें हमारे को यहाँ पे एक कीवर्ड मिल गया, कौन सा, स्पॉटिफाई रैप्ड नॉट वर्किंग. तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे, नोट कर लेंगे और इसको बोल्ड कर लेंगे ताकि पता चले कि ये दूसरा चीज़ है, ठीक है। और जो भी साइट हमको यहाँ पर रैंक मिल रहा है ना, उसको यहाँ पे सामने लिख लेंगे, ठीक है। अब देखो रैप्ड नॉट वर्किंग तो हो गया, लेकिन इसके रिलेटेड और कौन कौन से कीवर्ड है वो देख लेते हैं। नॉट वर्किंग के बाद पता है क्या करेंगे, यहाँ पे फिर एक स्टार लगा के स्पेस करेंगे, ठीक है। अब देखो नॉट वर्किंग एंड्रॉयड आ गया, 2022 आ गया, नॉट ओपनिंग आ रहा है, not showing up podcast, not showing up, ये सारा चीज़ आप लोग नोट कर सकते हो, ठीक है। शोइंग अप वाला ऑलरेडी यहाँ पे एक ये हम लोगों ने आर्टिकल बना रखा है, मतलब किसी कंपटीटर ने, तो बाकी यहाँ पे और कीवर्ड लिख के एक और वहाँ पे पोस्ट कर सकते हो, ठीक है। या फिर जैसे मान लो ये शो नहीं कर रहा है, ये भी एक एरर है, तो इसमें भी हम लोग डाल के ये सारा चीज़ लिख सकते हैं। तो ये सारा काम कब का है, जब हम कंटेंट प्लानिंग करेंगे। लेकिन देखो हमें नए कीवर्ड्स मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं ना, तो यही चीज़ें आपको फोकस करके आपको काम करना है। जैसे स्पॉटिफाई नॉट वर्किंग था, फिर वैसे सेम टू सेम वैसे ही कर देते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये था ना, तो इसके आगे इसके आगे हम लोगों ने क्या लगाया था, स्टार लगाया था, तो रैप्ट आ गया, ऐप नहीं आ रहा है, search not working, auto play not working, group session not working. तो आप वन बाय वन ऐसे ही चेक करके देखो कि यहाँ पे हमें कुछ मिल रहा है कि नहीं। देखो भाई साहब मिल रहा है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को नोट डाउन कर लेना है ऐसे वन बाय वन करके, और आपको बहुत सारे साइट मिलेगी। जैसे देखो ये देखो हाउ टू यूज वाला भी है, ये भी है, दोनों साइट को हम लोगों ने उन्होंने नोट किया है ऑलरेडी। स्पॉटिफाई ऑडियो करके भी एक साइट था, इसको भी हम लोगों ने नोट किया है। तो ये सारी चीज़ों को आप लोग देखो, ऐसे ही नए नए कीवर्ड्स आप फाइंड करो। अब देखो ग्रुप सेशन नॉट वर्किंग है ना ये, और जो हम लोगों ने कल ये ग्रुपिंग किया था, इसमें ग्रुप नाम से कुछ है कि नहीं, ग्रुप नाम से कुछ है ही नहीं, ठीक है, ये चीज़ें ध्यान में रखना है। उसके बाद अगर हम टॉप कीवर्ड्स में आके यहाँ देखेंगे ग्रुप नाम से कुछ है, तो देखो इसमें भी ग्रुप नाम का कोई कीवर्ड नहीं है। और इसको हम लोगों ने कैसे फाइंड किया, गूगल ऑटो सजेस्ट के हेल्प से। अब देखो ये सारा नॉट वर्किंग आ गया ना, तो यहाँ पे एक बार यहाँ पे लिख लेते हैं ग्रुपिंग के अंदर ही, न्यू में आके यहाँ पे हम लिख देंगे नॉट वर्किंग, ठीक है, और इसको बोल्ड कर देंगे। अब देखो इसके बाद क्या आ रहा है, PC Android iPhone not working, PC control B Android iPhone. तो ये तो ये जितने सारे हैं ना, ये हमारा कीवर्ड का एक ये बन गया नया कीवर्ड जिसपे हम लोग आर्टिकल लिख सकते हैं। और हमें क्या मिला यहाँ पे, ये कैपेसिटी मेथड को मैच भी कर रहा है। तो जो जो यूआरएल यहाँ मैच कर रहा है वन बाई वन, अगर आपको मन करे दोनों मन करे दोनों लिख सकते हो, अगर मन करे तो एक ही लिख सकते हो। तो इससे और ज़्यादा आइडिया मिलेगा कि हाँ इस पे हम लोग काम कर सकते हैं। समझ में आ रहा है ना। अब देखो ग्रुप सेशन नॉट वर्किंग है ना, तो ये अब नॉट वर्किंग हटा देते हैं, ठीक है। अब देखते हैं ग्रुप सेशन पे स्पॉटिफाई का और कुछ कीवर्ड है कि नहीं। तो नॉट वर्किंग था, नॉट शोइंग मान लो सेम ही है। अब देखो विदाउट प्रीमियम देख लेते हैं, अब इस पे कोई रैंक कर रहा है कि नहीं, एक बार ये देखते हैं। ऐसे ही करके आप अपने नीश के अंदर बहुत सारे कीवर्ड आप फाइंड कर सकते हो। तो देखो यहाँ पर रेडिट रैंक कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे कोरा रैंक कर रहा है, बाकी और कोई ऐसा नीश साइट नहीं है जो इस पर रैंक कर रहा है। तो अगर हमारा मन करेगा ना हम लोग का, तो इस पे आगे हम लोग काम कर सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक बार नोट कर लेते हैं, और इस पे कैसे काम करना है वो मैं आगे बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे फिलहाल हम लोग नोट करके रख लेते हैं। अब जैसे देखो इसके रिलेटेड और कीवर्ड फाइंड करना है तो मैं क्या करूंगा, ऐसे ही स्पेस देंगे तो देखो और सारे आ रहे हैं, हाउ टू लिसन आ रहा है, how when will group session, ये सब विदाउट प्रीमियम, how do ए, तो ये सबको हम लोग नोट कर लेंगे वन बाय वन। तो अगर आपको मन करे तो आप यहाँ से नोट करके यहाँ पे ग्रुप मतलब जो भी मैंने ये दिया है यहाँ पे आप लोग लिख सकते हो। लेकिन जब मैं कंटेंट प्लानिंग करूँगा ना ऐसे जहाँ पे कोई हमारा वो क्या बोलते हैं कैपेसिटी मेथड नहीं मेट कर रहा है, तो कैसे उस पर काम करेंगे उस टाइम बात करेंगे इस ट्रेनिंग में। अभी वही बात कर रहे हैं जहाँ पे हमारा कैपेसिटी मेथड मिल रहा है, ठीक है। उसके अलावा दूसरा अभी फ़िलहाल हम सिर्फ नोट करके रखते हैं उस पर और, ठीक है। तो देखो ग्रुप सेशन भी हो गया, ठीक है।
अब देखो स्पॉटिफाई के बाद ये जैसे ऑटो सजेस्ट मेथड हो गया, इसके बाद और कौन कौन से ऑटो सजेस्ट में ही था क्वेश्चन आंसर वाला, ठीक है। तो क्वेश्चन आंसर क्या होता है, स्पॉटिफाई के आगे हम लोग यूज करते हैं इज. अब देखो यहाँ पे बहुत सारे आपको कीवर्ड मिलेंगे, ठीक है। अब जैसे प्रीमियम वर्थ है कि नहीं, ये एक बार ये देख लेते हैं। टॉम्स गाइड, ये बहुत सारे लोग इस पे बात कर रहे हैं, तो ये आपको ऐसे ही करके देख लेना है, ठीक है। साउंड गाइज है, सी नेट है, is Spotify premium worth it. देखो स्पॉटिफाई मानिया वाला साइट रैंक कर रहा है यहाँ। ऐसे ही चीज़ों को आपको उठा लेना है। तो देखो ये अब, अब देखो ये कीवर्ड हमारे पास ऑलरेडी था कि नहीं, एक बार देखते हैं। कंट्रोल एफ वी, हमारे पास नहीं था ये कीवर्ड कहीं भी। तो ये सब चीज़ों को हम लोग उठा उठा के एक बार लिखेंगे कि अगर कुछ हमें मिल रहा है तो इस पर हम लोग अगर काम करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा हमें हेल्प मिल सकता है। अब देखो यहाँ पे एक और हमें यहाँ पे एक नया कंपटीटर मिला स्पॉटी बज करके, जो हमारे लिस्ट में है ही नहीं। तो ऐसे ही हम लोग नया नया जैसे कीवर्ड अब फाइंड करेंगे ना तभी और ज़्यादा हमें कंपटीटर्स भी मिलते जाएंगे। उस दिन हम लोगों ने इतना सारा कंपटीटर फाइंड किया, ये हमारे लिस्ट में नहीं आया था, लेकिन आज हम लोगों को एक ये नया कंपटीटर मिल गया है। तो इसको भी हम लोग क्या करेंगे, एक बार नोट कर लेंगे। तो ऐसे ही और कीवर्ड आप लोग फाइंड कर सकते हो। अब देखो स्पॉटिफाई बज करके एक नया कंपटीटर मिला है, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख लेता हूँ, बाकी इसके कितने पोस्ट है नहीं है वो आप लोग नोट करना अपने जगह पे, ठीक है। या आप लोग एक बार कोशिश करना कि इसमें कितना पोस्ट है कितना नहीं है, वो एक बार चेक करके मुझे बताना। बाकी एक ओवरव्यू के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ कितना इसमें पोस्ट। तो देखो 139 के आसपास इसमें पोस्ट है, तो ये भी एक बार हम लोग लिख लेते हैं one, one thirty nine post, okay. अब देखो इज के अलावा और क्या-क्या होता है क्वेश्चन मेथड, वो ही बोलता हूँ ना कि आप वीडियो देखा करो तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। इज के बाद देखो यहाँ पे क्या आता है, कैन। अब देखो क्वेश्चन में दूसरा क्या हो सकता है, कैन हो सकता है। तो देखो can Spotify play offline premium share किया जा सकता है, लोकल फाइल, ये सब भी आप, आप सर्च करोगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिलेंगी, कीवर्ड बहुत सारे मिलेंगे। तो यही सब आपको सर्च करना है और यही सब चीज़ें आपको देखना है, ठीक है। तो ऐसे आप वन बाय वन ये सारे कीवर्ड देख के आप यहाँ सर्च करके आपको लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे बहुत नीचे ये रैंक कर रहा है, तो ये सारी चीज़ें आपको अपने अकॉर्डिंग देखना है और यहाँ पे नोट डाउन करना है। कैन स्पॉटिफाई प्ले ऑफलाइन, अब देखो यहाँ पे how to listen music offline on Spotify without premium, तो ये देखो और बहुत सारे आपको कीवर्ड मिल जाएंगे, ठीक है। अब देखो इसमें कोई छोटी साइट आपको मिले तो ये सारे कीवर्ड आपको नोट कर सकते हो। ये थोड़ा सा आपको मेहनत वाला प्रोसेस है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त प्रोसेस है। इससे और बहुत सारे कीवर्ड आप फाइंड कर सकते हो और निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको कोशिश करनी ही करनी है।
इसका ये फ़ायदा है ना कि जितना ज़्यादा आप कोशिश करोगे उतना ज़्यादा आप सीखोगे, उतना ज़्यादा आप समझोगे। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, ऐसे वीडियो देख के सोच के समझ के ख्याली पुलाव पकाओगे कि हाँ ये तो आसान है मैं कर लूँगा, नहीं, जब आप करने बैठोगे ना तब आपको बिल्कुल एक भी कीवर्ड शुरू में नहीं मिलेंगे, ये फैक्ट है। लेकिन वहीं जितना बार बार आप करोगे, कुछ ना कुछ दिमाग लगाओगे, तोड़ोगे मरोड़ोगे, तब जाके वहाँ पे कुछ कुछ मिलना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे इतना आसानी से सब चीज़ नहीं होता है दोस्त, जब तक आप मेहनत नहीं करोगे, ठीक है। तो देखो उसके बाद कैन के बाद और क्या क्या हो सकते हैं, वाट हो सकता है, स्पॉटिफाई, ठीक है, ये वाट हो सकता है, वेयर हो सकता है, हाउ हो सकता है, ये सब आप देख सकते हो। वेयर हो गया, ठीक है। अब देखो यहाँ स्पेसिंग दे देना है, यहाँ बीच में आपको मन करे तो स्टार दे दो। तो ये सब जितना भी आप दोगे ना आपको बहुत सारे यहाँ पे कीवर्ड के सजेशन मिल जाएंगे। और ये कहाँ स्टार कहाँ हैक्स लगाना है उसके लिए keyword research masterclass आप देख लो। देखो यहाँ पे क्वेश्चन आंसर वाला मेथड हो गया, ठीक है, ये ऑटो सजेस्ट क्वेश्चन। अब बच गया ए बी सी डी, ठीक है। तो ए बी सी डी में आप देखो यही करना है, सबको मिक्स भी कर सकते हो। स्पॉटिफाई, अब देखो ए दबाओ तो ए से रिलेटेड और कितने सारे कीवर्ड देख रहे हैं आप, ये देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद बी दबाओ, ठीक है, band in India belongs to which country, ये बहुत सारे आपको कीवर्ड मिलेंगे। सी देखो, अरे सॉरी सी देखो, ठीक है, डी देखो, ई देखो। अब जैसे इक्वलाइजर सेटिंग्स है ये, ठीक है, आपको यहाँ पे बहुत सारे साइट भी मिल जाएंगे जो इससे रिलेटेड आपको बात करेंगे, और बड़ी बड़ी साइटें मिलेंगी, कुछ छोटी साइटें भी मिलेंगी। लेकिन देखो इसके बाद भी आप ए बी सी डी लगा सकते हो, ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ स्पॉटिफाई के बाद ही लगाओ, आप उसके बाद भी लगा सकते हो। किसी भी कीवर्ड के बाद ये सारे मेथड लगा सकते हो। जैसे ए लगा दो, देख रहे हो, for AirPod, AirPod generation one, for car audio, ये सब देखो ए लगा दो, यहाँ पे बी लगा के देखो बेस्ट हो गया, सी लगा के देखो फॉर कार आ रहा है, ठीक है, डी लगा के देखो डिफ़ॉल्ट आ रहा है, for D N D, D N B for drill, E लगा के देखो ई आ रहा है, एफ लगा के देखो। तो ऐसे जितने भी कीवर्ड आप सर्च करोगे ना आपको मिलते जाएंगे। बस आपको देखना है कि मेरे को काम किस पे करना है, कौन से पे मैं काम कर सकता हूँ, ठीक है। अब देखो ये है स्पॉटिफाई इक्वलाइजर, अब इसके अंदर अब हम लोग ये सब लिख सकते हैं, ठीक है। इक्वलाइजर के अंदर जो कीवर्ड है हमारा, सॉरी कंट्रोल, इक्वलाइजर जो हमारा है वो एक बार देख लेते हैं। इक्वलाइजर सेटिंग के नाम पे होगा, ऑडियो सफल डिस्काउंट अकाउंट सेटिंग है, ठीक है। तो इसमें देखो तीन ही कीवर्ड है, लेकिन हमें और ज़्यादा कीवर्ड फाइंड करना है तो कैसे फाइंड करेंगे, तो ये देखो ये हमें मिल गया ना इक्वलाइजर सेटिंग्स फॉर ईयरफोन। तो यही एक बनाएंगे हम यहाँ पे कौन सा आर्टिकल हम लोग बना सकते हैं ये आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन फिर यहाँ पे बता देता हूँ। स्पॉटिफाई इक्वलाइजर सेटिंग्स का एक बना देंगे और उसके अंदर बहुत सारे हेडिंग डालेंगे, जैसे एयरपोर्ट्स का है, यहाँ पे ईयरफोन्स का है, और बहुत सारे हेडिंग बना देंगे तो हमारा आर्टिकल बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ये कीवर्ड वाले में समझना है और जानना है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे A B C D method भी हो गया। ऐसे ही करोगे तो और सारे मेथड आपको मिल जाएंगे। और देखो नंबर मेथड है, तो देखो इक्वलाइजर सेटिंग है ना ये, इसी पे हम लोग नंबर मेथड लगा के देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे स्पेस रहने देते हैं और यहाँ पे देखो वन दबाओ, दिख रहा है कुछ, ठीक है। टू दबाओ, एयरपोर्ट टू आ गया, ठीक है। थ्री दबा के देखो एयरपोर्ट थ्री, फोर पे कुछ नहीं आ रहा है, ठीक है। फाइव पे J B L charge five, six पे सिक्स एफ पी एस। तो ऐसे ही वन टू थ्री वाले मेथड यूज करने हैं। जैसे स्पॉटिफाई है ना, इसके बाद देखो वन, देख रहे हैं वन ईयर प्रीमियम, बारह मंथ सब्सक्रिप्शन, दो देखो दो मंथ फ्री, ठीक है। थ्री देखो थ्री मंथ हो गया, और third in the world, third party apps, ठीक है। फोर देखो फोर मंथ फ्री आ रहा है। फाइव देखो, देखो अब देखो Spotify five zero two bad gateway एक एरर है, तो ये देख लेते हैं इस पर कुछ मिल रहा है कि नहीं। तो इसको भी आप नीचे जाके आप वन बाई वन चेक कर सकते हो कि इस पर कुछ रैंक कर रहा है। इस पर देखो स्टैक ओवरफ्लो भी रैंक कर रहा है। तो ऐसी चीज़ें आप देख लेना है कि कुछ मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। छत्तीस डी ए का साइट गिटहब भी रैंक कर रहा है। तो अगर आप कोशिश करो ना इन सब चीज़ों पे आर्टिकल लिखने की, तो ये चीज़ें रैंक हो जाएंगी। और इस पे कैसे काम करना है ये मैं आगे आपको बता दूंगा, ठीक है। देखो टेक टू वायर्स है, अब देखो ये इसमें ईयर आ रहा है, मीन्स कि ये क्या है, ये देखना ब्लॉगर पे साइट होगा, ठीक है, जिसका डी ए चौदह है। अब देखो ये टेक एट ग्लांस जिसका डी ए चार है। तो ऐसे छोटे छोटे साइट आप देख के आप इनको सर्च करके इस पे भी आदमी काम कर सकता है, ओके। अब देखो होम पे आईटी सपोर्ट, देखो सर्च लेवल आ रहा है ना, मैंने क्या बोला कि ये ब्लॉग स्पॉट पे साइट है। अब बहुत लोग बोलते हैं ब्लॉग स्पॉट रैंक नहीं करता है, देखो ये भाई रैंक कर रहा है ना। ऐसे ही आपको चेक कर लेना है one by one. Take at glance, ये भी इसने भाई ने आर्टिकल किया है। तो ऐसे आप काम करोगे ना तो आपको बहुत सारे कीवर्ड आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो देखो ये नंबर मेथड हो गया, फाइव हो गया था ना, अब देखो सिक्स डाल के देखो छः सिक्स हो गया ना, सिक्स हो गया, सेवन देखो सेवन डेज प्रीमियम, एट देखो नाइन, ठीक है, टेन टॉप आर्टिस्ट। तो ऐसे आपको सब कीवर्ड पे, अब जैसे ये नहीं बोल रहा हूँ, जैसे स्पॉटिफाई ग्रुप करके था ना, ग्रुप सेशन था ना, तो यहाँ भी आप वन टू थ्री मेथड लगा सकते हो। ये नहीं कि सिर्फ वहीं लगाना है, आपको जहाँ कीवर्ड के बाद जो मन करे ना वहाँ आप इजीली लगा सकते हो। जैसे ये ग्रुप सेशन है ना, अब यहाँ पे वन टू थ्री लगाओ, वन देख रहे हो, टू देखो, ठीक है, थ्री देखो, फोर देखो, फाइव देखो, जहाँ मन करे वहाँ पे आप ये कीवर्ड लगा के आप देखना है कि वहाँ पे कुछ ऑटो सजेस्ट में आ रहा है कि नहीं। सिर्फ ऐसे आए ना साइड में तो उस पर काम नहीं करना है, ऑटो सजेस्ट में आए तभी काम करना है। तो ये ऑटो सजेस्ट में पूरा कीवर्ड नहीं आ रहा है। अब देखो एक था स्पॉटिफाई नॉट वर्किंग था ना, नॉट वर्क। इसके बाद देखो वन लगाओ, ठीक है, टू लगाओ, थ्री लगाओ, ठीक है, फोर लगाओ, देख रहे हो। ऐसे ही आपको काम करना है, आपको ऐसे ही सर्च करते जाना है कि कोई साइट हमें मिल रहा है कि नहीं, कोई कीवर्ड मिल रहा है कि नहीं, और इनको नोट करके अगर आप काम करोगे तो आपका एक अच्छा टॉपिकल अथॉरिटी बनेगा अगर नॉट वर्किंग स्पॉटिफाई पे काम कर रहे हो तो, और फिर वहाँ से आप बहुत अच्छे तरीके से रैंक भी कर सकते हो। तो ऐसे आप जितने भी कीवर्ड आपको अच्छा लगे ना उसको एक बार लिख लो, ताकि आपको फ्यूचर में रेफरेंस रहे कि भाई हाँ हमने काम किया था, कुछ सर्च किया था तो हमें कुछ कुछ कीवर्ड्स मिले थे, ठीक है। तो देखो नंबर भी हो गया, अब स्पेशल कैरेक्टर मेथड आ गया। तो स्पॉटिफाई स्पेशल कैरेक्टर में क्या क्या था देखो, स्पेशल कैरेक्टर में अब देखो स्पेशल कैरेक्टर में क्या होता है, माइनस डाल लो। अब स्पेशल कैरेक्टर में देखो माइनस डाल लो, ठीक है, माइनस पे भी मिल रहा है कि नहीं। उसके बाद क्या आता है, ये बैकवर्ड स्लैश डाल लो, फिर एक बार ये फॉरवर्ड फॉरवर्ड स्लैश डाल के देखो, तो देखो बहुत सारे आपको कीवर्ड ऐसे मिलेंगे। जैसे देखो ये पेयर मिल रहा है। अब देखो इसके ऊपर एक पार्टिकुलर नीच साइट ही बना दिया है किसी ने, देख रहे हो, स्पॉटिफाई पेयर के ऊपर ही। और देखो हाउ टू स्पॉटिफाई एक और ये साइट मिला हमें। तो ऐसे अगर आप कीवर्ड फाइंड करोगे ना, पेयर कोड्स पे एक साइट बनी हुई है, तो और बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त माइक्रो नीशेस आपको मिलेंगे। अब जैसे ये देखो, ये ज़बरदस्त माइक्रो नीश साइट है जिस पे कुछ ना कुछ अच्छा खासा ट्रैफिक भी होगा और ये पैसे भी कमा रहा होगा। तो ऐसे ही देखो हाउ टू स्पॉटिफाई एक नया ही हमें मिल गया ये। तो ऐसे आपको क्या करना है, साइट को उठा लेना है, ठीक है। तो यही खतरनाक जैसे अनटैप्ड मेथड है जहाँ पे आपको बहुत सारे कीवर्ड्स भी मिलेंगे। एक कोड था ना, हाँ स्पॉटिफाई कंपेयर, हाँ ये देखो ये बहुत छोटी साइट है और इस पे ट्रैफिक भी होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। और देखो एक बार इस पे मैं आपको दिखा देता हूँ कितना ट्रैफिक है, एक आइडिया है, ये मत बोलना कि ये एकदम एग्जैक्ट ही इतना है, नहीं, ये बस आइडिया के लिए है। एक बार देख लेते हैं कि इस पे कितना ट्रैफिक है, तेरह हज़ार, ओके भाई, ठीक है। और देखो इस पे एक बार मैं दिखा देता हूँ बैकलिंक कितना है, दो सौ तिरसठ। अब देख रहे हो ना भाई, तो ऐसे ही आप लोगों को फाइंड करना है चीज़ों को और ऐसे ही चीज़ों पे आप लोग काम कर सकते हो, ठीक है। अब देखो एक ये साइट था कोड वाला, इस पे कितना बैकलिंक है, दो सौ अट्ठासी है, ठीक है। और इसमें से देखो मैक्सिमम ना फ्री ही बैकलिंक होते हैं, तो आप इनको इजीली रेप्लिकेट कर सकते हो। और उनको कैसे रेप्लिकेट करना है ये कोर्स में हम लोग सारा चीज़ कवर करेंगे, वन बाय वन चीज़ों को कवर करेंगे। आपको घबराना की आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। देखो इस पे भी आठ हज़ार के आसपास ट्रैफिक है। तो ऐसे ही कीवर्ड आपको निकालोगे ना तो बहुत ज़बरदस्त आपको काम मिलेगा और इन साइट को आप लोग नोट कर लो। तो स्पेशल कैरेक्टर मेथड भी हो गया। उसके बाद आता है प्रीपोजिशन मेथड, ठीक है। देखो और पेयर टीवी भी है, देखो एक्सबॉक्स भी है, तो सब पे आप टारगेट कर सकते हो, काम कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे है एक, जैसे प्रीपोजिशन में आता है फॉर आता है, ठीक है। फॉर देखो कितना आ रहा है, फॉर स्टूडेंट्स है, फॉर डेवलपर्स है, इन आ रहा है, ठीक है। तो ये फॉर इन आप सब जगह लागू कर सकते हो। जैसे वेब प्लेयर रहता है ना, चाहे स्पॉटिफाई नॉट वर्किंग, ठीक है, एक ये कीवर्ड था नॉट वर्किंग। अब देखो यहाँ ऑन लगा सकते हो, ऑन प्रीपोजिशन है, वाईफाई पे नहीं काम कर रहा है, मोबाइल डाटा पे नहीं कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे इन लगा सकते हो, बैकग्राउंड में नहीं कर रहा है, एंड्रॉयड ऑटो में नहीं कर रहा है, ठीक है, ऑफलाइन मोड में नहीं काम कर रहा है, ठीक है। उसके बाद फॉर देख सकते हो, फॉर पी एस फाइव, ये सब टेस्ला ऑन एंड्रॉयड ऑटो। तो ये सारे कीवर्ड आपको सब जगह यूज करना है। जो भी जय प्रीपोजिशन बता रहा हूँ, क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ, इन सबको आप लोग क्या करोगे, एक बार नोट डाउन करके अपने इस सीट में लिख लोगे, ठीक है। तो यही एक ज़बरदस्त प्रोसेस है जिसके ऊपर काम करके अभी हम लोगों ने एक माइक्रो निश भी निकाला है, ठीक है, जो वो है पेयर कोड वाला। तो इसको हम लोग लिख लेते हैं। एक ये नया भी साइट हमें मिला था। ऐसे ही आप रिसर्च करते जाओगे ना तो बहुत चीज़ें मिलेगी। हम लोगों ने पहले दिन रिसर्च किया था तो एक छोटा माइक्रो निश नहीं मिला था हम लोगों को, लेकिन ऐसे ही ये रिसर्च प्रोसेस आगे बढ़ा। आप लोग देख रहे हो ना कि एक छोटा माइक्रो निश यहाँ पे हम लोगों को मिला है कोड वाला। अब देखो इसका साइट मैप देख लो, इस पे मुश्किल से बीस से तीस ही पोस्ट हो गए। मैं बस आइडिया से बोल रहा हूँ, मैं गलत भी हो सकता हूँ, ठीक है। जस्ट मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पे बोल रहा हूँ, एक्सपीरियंस गलत भी, अरे एक्सपीरियंस सही हो गया दोस्त। चौदह पोस्ट है, ठीक है। ये सब माइक्रोनिश साइट है जिसमें बहुत कम पोस्ट में काम करके आप आगे बढ़ सकते हो। ये भी मैं लिख देता हूँ, आप लोग वहाँ पे जाके देख लेना। उसके बाद एक और पेयर वाला कौन सा था यार, एक स्पॉटिफाई पेयर कर यार, वो एक बार फिर से हम फाइंड करते हैं साइट को, क्योंकि उसमें भी मेरे को आपको कुछ दिखाना है, ठीक है। ये पेयर करके था ना, हाँ कॉम पेयर ये। अब देखो इसमें बताओ आप लोग कितना पेज होगा, एक आइडिया लगाओ। मैं आपको बता रहा हूँ इस पर कितना होगा, मैक्सिमम पाँच से छः पोस्ट होंगे मैक्सिमम बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरे को इन सब का आइडिया है, मैंने काम किया हुआ है, मेरे को पता है कि कैसे इन सब चीज़ों पे काम करना है, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पे पोस्ट में जाके देख लेता हूँ, देखो कितना है भाई, हेलो वर्ल्ड पे ये रैंक कर रहा है दोस्त, ठीक है। और ये मैं आपको लाइव में बता दे रहा हूँ, कोई भी आपको ये सारी चीज़ें करके नहीं दिखाएगा। तो ये देखो सिर्फ होम पेज से रैंक कर रहा है मेरे दोस्त, कैटेगरी में देखो अनकैटेगराइज्ड है हेलो वर्ल्ड, देख रहे हो। तो ये सारी चीज़ें आपको दूसरा कोई नहीं बताएगा, सिर्फ और सिर्फ कौन बताएगा, Blogger Vikash यूट्यूब चैनल। तो यही आपको फॉलो करना है। पहले रिसर्च में देखो हम लोगों को ये साइट नहीं मिली थी, लेकिन कब मिला ये, जब हम प्रॉपर आगे keyword research कर रहे थे अनटैप्ड मेथड से। तो अनटैप्ड मेथड से हमें कौन सी साइट मिली है, एक माइक्रो नीश साइट मिली है। तो यही एक मेथड है जिसके बेस पे आप अपने आप को मास्टर करो और बहुत सारे माइक्रो नीश, बहुत सारे नीशेस आप निकाल के काम करके बहुत ज़्यादा पैसे भी कमा सकते हो। अब इसको भी मैं यहाँ सीट में ऐड कर देता हूँ ताकि बहुत लोग का भला हो जाएगा। मैं चाहता हूँ कि भाई कोई ना कोई हो जो बहुत सारे पैसे छापे और बहुत ज़्यादा कुछ काम करे आगे चल के, ठीक है। तो यहाँ पे आज हमारा ये सारे मेथड से हो गया, ठीक है, जिसके बेस पे हमने कुछ कीवर्ड्स भी निकाले, कुछ कंपटीटर्स भी निकाले और कुछ माइक्रो निशेस भी निकाले। तो ज़बरदस्त है ना। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आप लोग को बहुत मस्त लगा होगा। अगर लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और नीचे कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और अगला जो होमवर्क है वो है keyword research के ऊपर ही। आपने जो भी नीश सेलेक्ट किया उसके ऊपर ये जितने भी मेथड्स मैंने बताया ना, उसके बेस पे आपको keyword research करना है और उसको अपने सीट में नोट डाउन करना है। जितना ज़्यादा रिसर्च करोगे आप देखोगे कि आपको बहुत सारे माइक्रो निशेस मिलेंगे, बहुत सारे कीवर्ड्स मिलेंगे और बहुत सारा आपका दिमाग ओपन होगा। तो होमवर्क करना नहीं भूलना है आप। बाकी जो ये प्लेलिस्ट चल रहा है ना, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसको आप लोग फॉलो करके देखना है सबको वन बाय वन। बहुत लोग मिस कर दे रहे हैं, अगर मिस करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में नहीं आएगी बिल्कुल भी। और ये सारे प्लेलिस्ट को आपको जो भी ब्लॉगर्स हैं, जो भी ब्लॉगिंग सीखना चाहते हैं, अगर आप अच्छा कर रहे हो ब्लॉगिंग में ना, आपको कुछ लोग फॉलो कर रहे हैं जैसे लिंक्डइन, ट्विटर, फेसबुक पे, तो उन्हीं से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ ये वीडियो आप लोग शेयर कीजिए, ये प्लेलिस्ट आप लोग शेयर कीजिए, ताकि आप लोगों के साथ और लोग भी जुड़ सके और इस चैनल पे आकर सब लोग फ़ायदा उठा सके। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा। तो आज की वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे कमेंट करके जाना ही जाना है ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं ऐसे ही ये ट्रेनिंग को कंटिन्यू कर सकूं। तो आप जहां भी हैं मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.